हेलो दोस्तों, welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे। यहाँ हम बात करेंगे UP PGT Examination 2021 की। 2021 में जो एग्ज़ाम हुए थे कि उसमें स्पेशली यहाँ पे मैं बात करूँगा इंग्लिश PGT की। इंग्लिश PGT की जो कट ऑफ गई है interview के लिए वो कितनी गई है। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सर जनरल की ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ कितनी गई है मेरा, और क्या कट ऑफ गई interview इंग्लिश PGT में, और मेरा इतना मुझे interview कॉलिंग नहीं हुई थी। तो इस पर एक लेके मैं एक सर्वे लेके आया हूँ और हम देखेंगे कि इंग्लिश PGT में क्या कट ऑफ रही है और Final सिलेक्शन क्या जाएगा। सारी टॉपिक को बात करेंगे एक एक करके और आइए देखते हैं क्या है इस पर। देखिए, पहली बात कि कट ऑफ interview के लिए कितनी गई, तो बहुत से बच्चे कह रहे हैं कि मेरा सर 80 था, मुझे interview के लिए नहीं बुलाया गया, मेरा 86 था, मुझे नहीं बुलाया गया। तो इन सब सारे क्वेश्चनों को मैं कहूँगा। और आपको क्या लगता है कि आप कट ऑफ कितने जाएगी, तो आपने कितने तक कट ऑफ आपको आपको मिले हैं, कितने लोवेस्ट PGT के लिए आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अगर आप हमारी कट ऑफ से संतुष्ट नहीं हो। सबसे पहले उनको बधाई जिनका इंग्लिश PGT में interview के लिए कॉल हुई है और वह सिलेक्शन के बहुत करीब पहुंच गए हैं। ठीक, तो आइए हम आज की कट ऑफ पर बात करते हैं interview के लिए। तो अगर जनरल की बात करें तो सीटें जो थी उसके सापेक्ष में जो कैंडिडेट बुलाए गए हैं, तो मुझे जनरल में 79 के नीचे कोई, कोई नहीं मिला है, सब इसके ऊपर ही 79 जनरल की कट ऑफ से। अगर आपको लगता है कि 79 के नीचे गई तो आप हमें बता सकते हैं। तो और ओबीसी की बात करें interview कॉलिंग की, तो मुझे 81 तक बच्चे मिले हैं जो बता रहे हैं कि ओबीसी का 81 पे कॉलिंग हुई है। ठीक, 81 इसके नीचे नहीं गए। अगर आप लोगों कोई कैंडिडेट हो जो मिला हो इसके नीचे, किसी ने कहा 79 पे, लेकिन आई मुझे नहीं लगता, I I don't not think so कि इतना नीचे कटअप गई हुई है। तो 2 नंबर के फासले पे जनरल ओबीसी चल रहे हैं। और एससी की बात करें तो एससी की कॉलिंग 75 या 74 कह लें, इतने पे कॉलिंग हुई है। अब सबसे बड़ा मामला फंस जाता है ईडब्ल्यूएस का। देखिए दोस्तों, ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस की कॉलिंग कितने पे हुई है कि नहीं हुई है, तो मुझे लग रहा है 86 प्लस वाले जो हैं interview दे रहे हैं। क्योंकि देखिए ऐसा इसलिए हुआ है कि ओबीसी की ज़्यादा गई, ईडब्ल्यूएस की ज़्यादा, कि इन्हें केवल अपनी कैटेगरी में ही क्वालिफाई किया गया है, जितने सीटें थी उसी के सापेक्ष में ही क्वालिफाई किया गया है। तो एक कट ऑफ इस बार थोड़ा अनएक्सपेक्टेड रही जो कुछ ज़्यादा चली गई। अब Final सिलेक्शन की बात करें, कितने पर Final सिलेक्शन हो जाएगा इंग्लिश PGT में। देखिए अगर जनरल की बात करें तो जनरल में देखिए मैं किसी को दुख नहीं देना चाहता हूँ, किसी की निराशा नहीं, लेकिन जो हकीकत है 80 फाइव या एट्टी सिक्स के ऊपर जो हैं नंबर वही सेलेक्ट होंगे, भले उन्हें सेवेंटी नाइन पे बुलाया गया है, एट्टी सिक्स के ऊपर ही जाएंगे। अगर ओबीसी की बात करें, ओबीसी के बच्चे सेवेंटी, सेवेंटी नहीं, मैं एट्टी फोर या एट्टी थ्री के ऊपर वाले ही बच्चे सेलेक्ट होंगे। और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में मुझे लगता है कि ऑल कैंडिडेट जो कॉल हुई है सारे के सारे सेलेक्ट हो जाएंगे। और एससी और एसटी में तो समझ लीजिए कि वही अपना सीटें तो ज़्यादा थी नहीं, तब भी अस्सी के अराउंड मेरिट मूव करेगी। ठीक, तो ये Final selection का आंकड़ा था। आपको क्या लगता है आप अपने अकॉर्डिंग हमें ज़रूर बताएं, हमें कमेंट बॉक्स में करें। अगर आपको इससे नीचे कोई कैंडिडेट मिले हैं तो ज़रूर बताएं। ये रही ओवरऑल वीडियो, और आप हमारे चैनल से इंग्लिश के लिए जुड़ सकते हैं। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।